Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 8 की SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 22 यानी कार्यपत्रक संख्या 22। आज की इस वर्कशीट में हम जब जनता बगावत करती है इस चैप्टर को जारी रखेंगे और इसमें समझने की कोशिश करेंगे कि उस बगावत के दौरान क्या होता है, उस विद्रोह के दौरान जिसको हम हमारे देश की आज़ादी का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी मानते हैं। तो कैसे क्या-क्या घटनाएं घटित हुई, कौन-कौन से लोग, कौन-कौन से तबके, कौन-कौन से समूह शामिल हुए, ये हम समझने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो इस चैप्टर में से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या यूं कहिए कि 100% पूछे जाएंगे, वो भी आज की इस वर्कशीट में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 22 यानी कार्यपत्रक संख्या 22 है। हमारा विषय सब्जेक्ट SST सामाजिक विज्ञान है और आज की दिनांक रहेगी 14 दिसंबर 2020। हमारा पाठ है जब जनता बगावत करती है और इसमें अठारह सौ सत्तावन और उसके बाद क्या-क्या हुआ ये हम आज की इस वर्कशीट में समझने की कोशिश करेंगे। सैनिक विद्रोह जन विद्रोह बन गया। इस विद्रोह की जो शुरुआत हुई थी वो शुरुआत हुई थी सैनिकों के कारण, यानी कि एक सैनिक था या सैनिक छावनी कह लीजिए, वहां से इस विद्रोह की शुरुआत होती है। शुरुआत में क्योंकि सैनिक ही इसमें शामिल हुए थे कुछ दिनों के लिए, तो इसको सैनिक विद्रोह कहा गया, लेकिन बाद में आम जनता भी इसमें शामिल हो जाती है और ये एक जन विद्रोह बन जाता है। 18वीं सदी के मध्य से ही राजाओं और नवाबों की ताकत छीनने लग गई थी। यानी प्लासी के युद्ध, बक्सर के युद्ध की बात करें तो उस वक्त वो ताकत जी, वो जो सत्ता थी, वो जो शक्तियां थी, नवाबों से छिननी शुरू हो गई थी। अंग्रेज अलग-अलग तरह की कई प्रकार की नीतियां लेके आए, कभी सहायक संधि का आरोप लगाया, कभी कुशासन का आरोप लगाया, तो कभी जो दत्तक पुत्र थे उनको गोद लेने से मना कर दिया। यानी शाम दंड भेद हर प्रकार की नीति अपनाई राज्यों को हड़पने के लिए। उनकी सत्ता और सम्मान था, दोनों खत्म होते जा रहे थे। अवध पर हुए कब्जे से सिपाही गुस्से में थे और उनके भीतर गहरा अविश्वास भर गया था। अविश्वास किसके प्रति? अंग्रेजों के प्रति। उन्हें लगता था कि अंग्रेजी जो प्रशासन है ये यहीं तक नहीं रुकने वाले, व्यापारी बन के आए, राज्य हड़प लिया, अब ये धर्म को भी भ्रष्ट करने वाले हैं। तो उन्हें लगता था कि अंग्रेज सरकार है वो हिंदुओं और मुसलमानों के धर्म को नष्ट करने पर आमादा है और सबको ईसाई बनाना चाहते हैं। इसी में जो आग थी उसमें घी का काम करते हैं, जो एक नई राइफल आई थी, एनफील्ड राइफल थी, वो आई गई थी कि इस दौरान ये खबर फैल गई कि नई जो एनफील्ड राइफल है उसमें इस्तेमाल होने वाले कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी का लेप चढ़ाया गया।
और इससे रेजिमेंट, जितनी भी रेजिमेंट थी उसमें उत्तेजना का माहौल हो गया, यानी एक गुस्सा भर गया, भड़क उठे। क्यों भड़क उठे? क्योंकि हिंदुओं के लिए गाय को पवित्र माना जाता है और मुस्लिम के लिए जो सुअर है वो अपवित्र माना जाता है। तो जब ये बात फैली कि जो कारतूस है उनके ऊपर गाय और सुअर की चर्बी चढ़ी हुई है और उसको मुंह से छीलना है, तो ये अफवाह फैल गई कि ये सिर्फ और सिर्फ एक साजिश है जिसके तहत हिंदू और मुस्लिम है उनके धर्म को भ्रष्ट करना चाहते हैं और उनको ईसाई बनाना चाहते हैं। विद्रोह की शुरुआत युवा सिपाही मंगल पांडे ने की, जो अठारह सौ सत्तावन की बगावत के, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पहले शहीद थे। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को युवा सिपाही मंगल पांडे को बैरकपुर, पश्चिम बंगाल में है बैरकपुर, अगर हम कोलकाता से थोड़ा ऊपर की तरफ इसको मानचित्र में, मैप में शो कर सकते हैं, तो अठारह सौ सत्तावन उनतीस मार्च को युवा सिपाही मंगल पांडे को बैरकपुर पश्चिम बंगाल में अपने अफसरों पर हमला करने के आरोप में फांसी पर लटका दिया गया था। और यह हमला <clears throat> जो किया गया था ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत थी। कुछ दिनों के बाद नौ मई को मेरठ में पिचासी सिपाहियों को फौजी अभ्यास से इनकार करने के कारण नौकरी से निकाल दिया गया था। अफसरों का हुक्म न मानने के आरोप में दस दस साल की सजा भी उनको दे दी गई। यानी धीरे धीरे जो सैनिक थे वो उनसे नाराज थे और अलग अलग तरीके से अपना गुस्सा था वो जाहिर कर रहे थे। अगले ही दिन दस मई को सिपाहियों ने मेरठ की जेल पर धावा बोलकर वहां बंद सिपाहियों को आजाद करवा लिया। कौन से सिपाहियों को? जिन पिचासी सिपाहियों को दस दस साल की सजा दी गई थी। उन्होंने अंग्रेजों पर हमला किया और बंदूक तथा हथियार अपने कब्जे में ले लिए। अंग्रेजों की इमारतें, संपत्तियां उनको आग के हवाले कर दिया और इस तरीके से एक ज्वाला थी वो सैनिकों के साथ शुरुआत हो जाती है। तो इसकी शुरुआत है वो बैरकपुर छावनी से होती है। जब मंगल पांडे है वो एक अंग्रेज अधिकारी है, उनके ऊपर हमला करते हैं। बाद में मेरठ है, वहां से बड़े पैमाने पर इसकी शुरुआत होती है और दस मई को इसकी हम कह सकते हैं कि विधिवत शुरुआत होती है जब वहां के सैनिक है सिपाहियों को जेल पर हमला करके छुड़ा लेते हैं। उसके बाद दस मई की रात को सिपाहियों की एक टोली घोड़े पर सवार होकर के सुबह सुबह ही मुंह अंधेरे ही दिल्ली पहुंच गई। जैसे ही उनके आने की खबर फैली, दिल्ली में तैनात टुकड़ियों ने भी बगावत कर दी। सिपाहियों ने बहादुर शाह जफर को अपना नेता घोषित कर दिया। हालांकि बहादुर शाह जफर उनकी उम्र काफ़ी हो चुकी थी, लेकिन सैनिकों के दबाव के कारण, आमजन की भावनाओं को देखते हुए, दूसरा ये था कि बहादुर शाह जफर के साथ भी बहुत दुर्व्यवहार किया गया था, तो वो भी असंतुष्ट थे, तो वो तैयार हो जाते हैं नेतृत्व करने के लिए। बहादुर शाह जो जफर हैं उनको ये बात माननी पड़ती है।
उन्होंने देश भर के मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए राज्यों का एक संघ बनाने का आह्वान किया। तो इससे सैनिकों को बड़ी मदद मिली, क्योंकि जब उन्होंने चिट्ठी लिखी तो उससे क्या हुआ कि जो छोटे शासक थे, रजवाड़े थे, वो इस विद्रोह में शामिल हो गए, क्योंकि उन्हें लगता था कि अगर मुगल बादशाह दोबारा शासन स्थापित कर लें तो उन्हें उनके इलाके वापस मिल जाएंगे। तो ये बहादुर शाह जफर है, हालांकि उनकी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो चुकी थी, नेतृत्व करने के लिए, लीड करने के लिए वो योग्य नहीं थे, लेकिन एक अगर हम मानसिक तौर पर आत्मविश्वास की बात कहें तो वो आत्मविश्वास भारतीय सैनिकों में आया और दूसरे जो छोटे छोटे राजा थे, नवाब थे, रजवाड़े थे, वो भी तैयार हो गए कि हाँ, हमें इस बार आर पार की लड़ाई लड़नी है। तो ये तो हुआ शुरुआत में क्या क्या हुआ। अब जो बगावत थी जिसकी शुरुआत हो चुकी थी वो धीरे धीरे फैलने लग गई। अंग्रेजों को इन घटनाओं की उम्मीद नहीं थी, यानी वो पहले से तैयार नहीं थे। उन्हें ये नहीं लगता था कि भारतीय एक साथ ऐसे उठ खड़े होंगे, तो उन्हें उम्मीद नहीं थी, बिल्कुल भी तैयारी नहीं थी। उन्हें लगता था कि कारतूसों के मुद्दे पर पैदा हुई उथल पुथल कुछ समय में शांत हो जाएगी, लेकिन बादशाह के समर्थन के बाद स्थिति रातों रात बदल चुकी थी। दिल्ली से अंग्रेजों के पैर उखड़ने के एक हफ्ते बाद विद्रोह का सिलसिला ही शुरू हो गया। एक के बाद एक हर रेजिमेंट में सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया। वे दिल्ली, कानपुर, लखनऊ जैसे जो मुख्य बिंदुओं पर दूसरी टुकड़ियों का साथ देने के लिए निकल पड़े। उनकी देखा देखी कस्बों और गांव के लोग भी बगावत के रास्ते पर चलने लगे। वे भी स्थानीय नेताओं, जमींदारों और मुखियाओं के पीछे संगठित हो गए, यानी पूरा देश था वो एक साथ खड़ा हो गया था। ये लोग अपनी सत्ता स्थापित करने और अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए तैयार हुए थे। कानपुर से जो स्वर्गीय पेशवा बाजीराव के दत्तक पुत्र थे नाना साहब, उन्होंने ब्रिटिश सैनिकों को शहर से खदेड़ दिया। लखनऊ से नवाब वाजिद अली शाह के बेटे बिरजिस कद्र को नया नवाब घोषित कर दिया गया। उनकी मां बेगम हजरत महल ने लखनऊ से अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया और उनके खिलाफ बढ़ चढ़ कर भाग लिया, उनसे लोहा लिया। वहीं झांसी में रानी लक्ष्मीबाई ने नाना साहब के सेनापति तांत्या टोपे के साथ मिलकर अंग्रेजों को भारी चुनौती दी। यानी हर तरफ यूपी, बिहार, हरियाणा, दिल्ली, मध्य प्रदेश, इन इलाकों में विशेष तौर पर विद्रोह की ज्वाला भड़क उठी थी। मध्य प्रदेश के मांडला क्षेत्र में राजगढ़ की रानी अवंतीबाई लोधी ने 4000 सैनिकों की फौज तैयार की और अंग्रेजों के खिलाफ उसका नेतृत्व किया, क्योंकि ब्रिटिश शासन ने उनके राज्य के प्रशासन पर जबरदस्ती कब्जा कर लिया था। बरेली के सिपाही बख्त खान ने भी लड़ाकों की एक विशाल जो सेना थी उसके साथ दिल्ली की ओर कूच किया। वह इस बगावत के एक मुख्य व्यक्ति साबित हुए, क्योंकि जो सेनापति थे मुगल सेना के, वो बाद में बख्त का ही बनते हैं।
बिहार के एक पुराने जमींदार कुंवर सिंह ने भी विद्रोही सिपाहियों का साथ दिया और महीनों तक अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी। तमाम इलाकों के नेता और लड़ाके इस युद्ध में जमकर हिस्सा ले रहे थे। तो ये तो था कि क्या क्या उस विद्रोह के दौरान हुआ। अब आगे के जो एपिसोड रहेगा, आगे की जो वर्कशीट रहेगी, उसमें हम समझने की कोशिश करेंगे विद्रोह में हुआ क्या, क्या ये विद्रोह सफल रहा, सफल रहा तो क्या कारण थे, अगर ये असफल रहा तो क्या कारण थे, किस कारण से हम सफल नहीं हो पाए। ऑफ कोर्स ये असफल रहा था क्योंकि अगर सफल रहता तो हम उस वक्त ही आज़ाद हो गए होते। तो ये हम अगली वर्कशीट में समझने की कोशिश करेंगे। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। चार क्वेश्चन दिए गए आज की वर्कशीट में, लेकिन इन चार क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके एनुअल एग्जाम में हंड्रेड परसेंट शामिल होंगे। उसमें से पहला क्वेश्चन है कि सन अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह के कारण क्या थे, और दूसरा इसी के साथ है कि विद्रोह के प्रमुख स्थलों और उनसे संबंधित नेताओं के नाम लिखिए। हालांकि ये दोनों question long answer type question है, अलग अलग होने चाहिए थे, लेकिन यहाँ पर एक ही क्वेश्चन में ये दे दिए गए। तो सबसे पहले हम पता करेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के क्या कारण थे। तो पहला हम राजनीतिक कारणों की बात करते हैं कि अंग्रेजों की नीतियों के कारण नवाब और स्थानीय शासक उनसे नाराज थे। सहायक संधि तथा कुशासन का आरोप जैसी नीतियों के कारण यह नाराजगी और ज़्यादा बढ़ गई थी। तो ये राजनीतिक कारण थे कि जो राजा थे, नवाब थे, वो नाराज थे क्योंकि उनके जो राज्य थे वो छीने जा रहे थे किसी न किसी बहाने से। दूसरा था सामाजिक कारण कि अंग्रेजी शासन के दौरान कई नए कानून बने जिनके द्वारा सामाजिक रीति रिवाजों जैसे सती प्रथा, विधवा विवाह इत्यादि को बदलने की कोशिश की गई। इससे आम जन अंग्रेजों से नाराज था, यानी कि सामाजिक तौर पर भी अंग्रेजों के खिलाफ माहौल बन चुका था। उसके बाद तीसरा जो कारण था वो था धार्मिक कारण। धार्मिक कारण यानी ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार किया जा रहा था और उस प्रचार प्रसार के कारण भी आम लोग अंग्रेजों से नाराज थे। उन्हें लग रहा था कि अंग्रेज है वो हिंदुओं और मुस्लिम जो समुदाय है उनको ईसाई बनाना चाहते हैं। तीसरा जो चौथा कारण था वो था आर्थिक कारण कि अंग्रेजों की शोषणवादी नीति के कारण किसान, व्यापारी, कारीगर इन सभी के हालात खराब थे। कर बहुत अधिक होते थे और जुर्माना था वो भी काफ़ी अधिक किया जाता था, दुर्व्यवहार इनके साथ किया जाता था, यानी व्यापार भी चौपट हो चुका था, कृषि भी चौपट हो चुकी थी, कारीगर जो थे वो भी सड़क पर आ चुके थे। तो आर्थिक कारण भी थे कि शोषणवादी जो नीति थी उसके कारण भी आम जन थे, भारतीय जो लोग थे, व्यापारी थे, वो नाराज थे। पांचवा जो कारण था वो था सैनिक कारण कि सैनिक भी अंग्रेजों से नाराज थे और ये एक तत्कालिक कारण भी इसी में शामिल था कि सैनिक कारण किस लिए नाराज थे। भारतीय सैनिकों को वेतन कम दिया जाता था, प्रमोशन नहीं दिया जाता चाहे वो कितने ही योग्य हो, और काम भी उनसे अधिक लिया जाता था। दूसरा, जब जब जो चर्बी के चार जो कारतूस वाली घटना हुई थी, चर्बी के कारतूस की जो घटना हुई थी, उसके कारण भी भारतीय सैनिक थे वो भड़क उठे थे। तो ये पांच कारण आप लिखोगे। अगर आपको छठा कारण लिखना है तो सैनिक कारण करने के बाद छठा कारण तत्कालिक कारण में आप लिख दोगे चर्बी वाले कारतूस की घटना को।
तो ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का। उसके बाद इसी क्वेश्चन का दूसरा जो पार्ट दिया गया हमें बताना है क्रांति से संबंधित कुछ स्थान और उनके नेताओं के नाम। तो यहाँ पे झांसी है पहला स्थान जहाँ की नेता लक्ष्मीबाई थी, कानपुर नाना साहब, दिल्ली बहादुर शाह जफर, फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने नेतृत्व किया था, लेख जो लखनऊ में बेगम हजरत महल नेता थी, बिहार में कुंवर सिंह नेता थे, इसके अलावा मांडवा में अवंतीबाई, जो रानी अवंतीबाई थी वो प्रमुख नेता थी। तो ये आपको लिखना है। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। सेकंड क्वेश्चन दिया गया कि मुगल सम्राट विद्रोहियों का समर्थन करने के लिए क्यों तैयार हो गए थे। मुगल सम्राट क्यों तैयार हुए थे? मुगल बादशाह को सैनिकों के दबाव और जन भावनाओं के कारण विद्रोहियों का समर्थन करने के लिए तैयार हो गए थे। दूसरा जो कारण था कि वह भी अंग्रेजों से असंतुष्ट थे, खुश वो भी नहीं थे, तो इसलिए वो तैयार हो गए थे। उसके बाद तीसरा जो क्वेश्चन दिया गया कि बहादुर शाह जफर के समर्थन से सैनिक विद्रोह को किस प्रकार बल मिला, यह हमें बताना है। तो बहादुर शाह जफर के समर्थन से सैनिक विद्रोह को बहुत अधिक बल मिला, क्योंकि अब नवाब और छोटे शासक भी विद्रोह में शामिल होने के लिए तैयार हो गए थे। उन्हें लगता था कि अगर मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर फिर से सम्राट बनते हैं तो उन्हें उनका राज्य वापस मिल जाएगा, तो इसलिए वो भी शामिल हो गए और इससे सैनिक विद्रोह है वो और ज़्यादा प्रभावशाली हो गया। चौथा और लास्ट क्वेश्चन है आज की इस वर्कशीट का कि कल्पना कीजिए, आपको कल्पना करना है कि आप कंपनी के सेना में सिपाही हैं, तो विद्रोह के बारे में अपने विचार लिखने हैं। आप अपनी तरफ से विचार लिख सकते हो, अगर ये आंसर लिखना चाहो तो ये भी लिख सकते हो। मुझे जहां भी खबर मिल रही है चारों तरफ विद्रोह की ज्वाला है। आमजन, किसान, सैनिक, नवाब सभी बगावत कर रहे हैं। आखिर शोषण की भी एक हद होती है। यह मुट्ठी भर अंग्रेज हमारे देश में हमारे ऊपर हुक्म नहीं चला सकते। अगर हम मिलकर लड़े तो अंग्रेजों को जाना ही होगा। यह सम्मान का युद्ध है। तो ये एक भावना लिखी है कि उस वक्त जो सेना में सिपाही था और जिसने बगावत की थी तो वो क्या सोच रहा होगा। तो आप अगर इसमें कुछ और क्रिएटिव ऐड करना चाहे तो वो ऐड कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपके सभी प्रश्नों के उत्तर मिले होंगे, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आपकी क्लास की सभी वर्कशीट है वो एक दिन पहले, कभी-कभी दो दिन पहले इसी चैनल के ऊपर अपडेट कर दी जाती है। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.